जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GS KI PATHSHALA में। दोस्तों ये UPPSC RO_ARO, APS और आगे जो भी परीक्षाएं आने वाली हैं उन सभी के लिए महत्वपूर्ण सीरीज है, ठीक है। ये ऐसे facts हैं जो परीक्षा में सीधे-सीधे पूछे जाते हैं, ठीक है। वन लाइनर के माध्यम से मैं आपको इसका रिवीजन करवा रहा हूँ। ये इस सीरीज़ का बारहवां वीडियो है, ठीक है। इसके पहले वाले ग्यारह नहीं देखें, देख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ें बताई हैं। वन पॉइंट फाइव के स्पीड से देख लीजिए आप लोग, तो उससे आपका बहुत, अ, जल्दी से जो है वो क्विक रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। देख लीजिए, मैं इसको, अ, आपको इसीलिए रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि इसमें जो facts हैं वो एकदम सटीक और सीधे-सीधे हैं, ठीक है। वो आपको गोलमोल करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। देखिए और इसको लाइक कीजिए, शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसको। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। देखिए, इसमें भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किस अधिनियम का पड़ा है, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ पैंतीस का जो भारत, अ, शासन अधिनियम आया था उसका सबसे अधिक प्रभाव पड़ा है, ठीक है, भारतीय संविधान पर। भारत में संसदीय शासन प्रणाली कहाँ से ली गई है? ब्रिटिश संविधान से। भारत के संविधान में अंतर्विष्ट राज्य के नीति निदेशक तत्व तो कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड से। बहुत सारी चीज़ें मैंने वैसे भी ताबड़तोड़ वाले सीरीज में बता रखी हैं, ठीक है। एक वीडियो में और लेकर आऊँगा, उसमें और सारी चीज़ें मैं क्लियर कर दूंगा ये कि किस देश से, किस संविधान से कौन सी, अ, जो विशेषता है, प्रमुख विशेषता, वो भारतीय संविधान में है, ली गई है। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनरावलोकन, ये जो जुडिशियल रिव्यू है, ये यूएसए से ली गई है, ठीक, याद रखिएगा इस चीज़ को। संघ, अ, भारत की संघात्मक व्यवस्था किस देश से ली गई है? तो ये कनाडा से प्रेरित है, ठीक है। अवशिष्ट शक्तियाँ भी कनाडा से ही हैं, ठीक। राज्यपाल की नियुक्ति है कनाडा से, बहुत सारी चीज़ें हैं। भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची ये ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। राज्यसभा में प्रतिभा, अनुभव और सेवा को प्रतिनिधित्व के, देने के लिए भारतीय संविधान निर्माता किस देश से प्रेरित हुए हैं? तो ये आयरलैंड से, ठीक है। भारतीय संविधान के प्रस्तावना जो प्रियम्बल है किस देश से प्रेरित है? तो वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, ठीक है। ये जो प्रेर-, प्रेरणा मिली है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। अगर भाषा की बात करें तो वो यूएसए से है, ठीक। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार संबंधी प्रावधान यूएसए से है, ठीक है। मौलिक कर्तव्य रूस, ये यूएसएसआर कह सकते हैं। भारत में विधि का शासन किस देश से है? तो इंग्लैंड से है, ठीक है। आपात उपबंध किस, अ, संविधान से है? तो ये जर्मनी का जो या वाइमर का, कहीं कहीं आपको वाइमर भी दिख जाएगा, ठीक, ये याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। लोकहितवाद की जो पीआईएल की जो, अ, कॉन्सेप्ट है पीआईएल का, वो कहाँ से? यूएसए से, ठीक है। भारत में एकल नागरिकता का प्रावधान ये ब्रिटिश संविधान से है। भारत में सामूहिक उत्तरदायित्व का जो, अ, संविधान है, जो कि कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी बोलते हैं जिसको, वो ब्रिटिश मूल से है, ठीक है, ब्रिटिश संविधान से। संसद में शून्यकाल की परंपरा कहाँ से? तो ये भारतीय जो संसद है, मतलब भारतीय उसकी देन है ये, ठीक है, शून्यकाल। संविधान का प्रथम जो संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में पारित हुआ था। ये बेसिकली जो इसमें, अ, अनुसूची जोड़ी गई थी नौ, पहले आठ ही थी, जो प्रारंभिक संविधान में आठ अनुसूचियाँ थी, नौवीं ये जोड़ी गई थी, जिसमें कि ये भूमि सुधार संबंधी चीज़ें इसमें रखी गई थी, ठीक है, ये याद रखिएगा। उन्नीस सौ इक्यावन में भारतीय संविधान की नौवीं अनुसूची, देखिए वही मैं बता रहा था ना, वही नीचे दिया ही हुआ है।
भारतीय संविधान में संशोधन के लिए प्रथम संशोधन विधेयक उन्नीस सौ इक्यावन में लाया गया। संविधान के किस अनुच्छेद में उनके संशोधन की प्रक्रिया दी गई है? तो ये आपका तीन सौ अड़सठ है, ठीक है। और अनुच्छेद अगर भाग की बात करें तो कौन सा भाग है वो? भाग बीस, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज़ को। राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1955 को लागू करने के लिए कौन सा संविधान संशोधन किया गया था? तो सातवां किया गया था, ठीक, ये याद रखिएगा। किस संविधान संशोधन द्वारा भारतीय क्षेत्र बेरूबारी और खुलना आदि को पाकिस्तान को सौंप दिया गया था? तो याद रखिएगा ये नौवां संविधान संशोधन हुआ था, 1960 में हुआ था। बेरू, बेरूबारी जो संघ, ये वाद भी एक बहुत फेमस वाद है, वो इसी से संबंधित था, ठीक है, कि ये मतलब दे सकते हैं कि नहीं दे सकते थे, इसी पर संबंधित था वो। किस मामले या वाद में उच्चतम न्यायालय ने यह धारित किया था कि किसी भारतीय भूभाग को किसी अन्य राष्ट्र को सौंपने का कार्य संसद साधारण विधि द्वारा नहीं वरन संविधान संशोधन के माध्यम से कर सकती है? तो यही जो बेरी, बेरूबारी का हुआ था ना 1960 में, यही मामला था वो। पुर्तगाली क्षेत्र दादर नगर हवेली को भारत का संघ राज्य घोषित किया गया था कब? तो दसवें संविधान संशोधन से, ठीक है, याद रखिएगा ये। संविधान के किस भाग और अनुच्छेद के तहत मूल कर्तव्य है? तो याद रखिएगा भाग चार का में है और अनुच्छेद कौन सा है? इक्यावन का, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। और ये मूल कर्तव्य जो जोड़े गए थे ये स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिशों पर जोड़े गए थे, उन्होंने आठ रिकमेंड किए थे, ठीक है, लेकिन फाइनली दस जोड़े गए थे, ठीक है। लेकिन अभी कितनी है टोटल? तो ग्यारह है। ये तीनों चीज़ याद रखिएगा, पूछे जाते हैं ये आठ दस ग्यारह, ठीक है। अभी ग्यारहवां जो जोड़ा गया था वो कौन सा है, आप कमेंट करके बताइएगा। किस संविधान संशोधन द्वारा संविधान में भाग चार जोड़ा गया था? तो ये बयालीसवां जो संविधान हुआ था, ठीक है, इसमें एस एस आई डी याद रखिएगा, ये जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ है उसमें I D, D का जो ये डी है, ये डी यही है, ड्यूटीज़ की बात कर रहा है ये इसमें। और ये जैसे सोशलिस्ट हो गया और ये सॉवरेनिटी हो गया और ये इंटीग्रिटी, ये तीन जो शब्द हैं ये प्रस्तावना में जोड़े गए थे, ठीक। एक ही संविधान संशोधन हुआ है प्रस्तावना में, अगर ये प्रश्न पूछा जाए तो याद रखिएगा, सिर्फ एक हुआ है, कौन सा? बयालीसवां, उन्नीस सौ कब? छिहत्तर में। भाग नौ अनुच्छेद दो सौ तिरालीस से दो सौ तिरालीस अणा तक पंचायतों का संबंध है, ठीक है, ये याद रखिए। कब जोड़ा गया ये? तिहत्तरवां, उन्नीस सौ बानवे में। इसी तरीके से चौहत्तरवें में ये नगर वाले का हुआ है, नगर जो नगर निगम, ठीक है, ठीक है, नगर पंचायत जो कहते हैं इसको, चौहत्तरवें में, ठीक है, भाग नौ का, ठीक। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में नौ खा जोड़ा गया, जो ये किससे संबंधित है? ये देखिए दिया गया है सहकारी समितियों से, ठीक है, नौ खा में 2011 में जोड़ा गया। सौवां जो संविधान संशोधन हुआ था ये किन दो देशों के मध्य नई सीमा का निर्धारण किया? तो भारत और बांग्लादेश के मध्य। किस अनुसूची के अंतर्गत राज्यों के नामों की सूची तथा उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा दिया गया है? तो पहली अनुसूची में ही यही है, ठीक है, याद रखिएगा। भारत संघ में नए राज्यों के प्रवेश देने से पूर्व संविधान की किस अनुसूची में संशोधन आवश्यक है? तो पहली अनुसूची, इसी में व्यवस्था दी गई है ये, तो इसलिए इसमें जरूरी है इसमें संशोधन, ठीक।
देखिए, राज्य भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। कब? पहला जो संविधान संशोधन हुआ था, अभी आगे ऊपर बताया था मैंने, उन्नीस सौ इक्यावन में, उसी के साथ ही मतलब ये जोड़ी गई थी ये नौवीं अनुसूची, ठीक, इसमें जोड़ा गया था। ये भारतीय संविधान की अनुसूची छः किन किन राज्यों पर लागू होती है? तो ए एम टी एम याद रखिएगा, ए एम टी एम, ठीक है, या कई कई जगह पे ए टी एम स्क्वायर भी याद रखते हैं लोग, किसी भी तरीके से याद रखिए, आप याद रखिए इसको। असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये चार राज्यों का नाम याद रखिएगा। छठवीं अनुसूची में इनके बारे में प्रावधान दिया गया है, ठीक है। तो ये बहुत ही कम समय में बहुत सारी चीज़ें मैंने आपकी रिवाइज़ करवा दी। ये मतलब एक तरीके से छोटा पैकेट बड़ा धमाका टाइप वाला है ये, ठीक। तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों के बीच में, और बताइएगा कि कैसा ये आपको कैसा लग रहा है ये इनिशिएटिव, क्योंकि आगे जितने भी वीडियोज़ आएंगे ऐसे ही छोटे-छोटे वीडियोज़ आएंगे, आठ से दस मिनट के, बारह मिनट के, और उसमें बहुत सारी जानकारी आपको मिलेगी, ठीक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।